Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल जर्नी ऑफ Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, आज मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर ये वीडियो लेकर आई हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर सभी important essay, poem, slogan, letter provide कराए जाते हैं। कोई भी आपका कंपटीशन होता है उससे रिलेटेड आपको मटेरियल मेरे चैनल पर अपलोड पहले से ही मिलता है। तो गाइज़, मेरे जो वीडियोस हैं वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हैं और इन फ्यूचर भी आपके जो भी कंपटीशन होंगे उनसे रिलेटेड आपको जो टॉपिक्स हैं वो मेरे चैनल पर मिलेंगे। तो गाइज़, आप सबसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर अपना सपोर्ट दें। सिर्फ आपका सपोर्ट ही मेरे लिए काफ़ी है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की जो वीडियो है वो एक लेटर के ऊपर है। Write a letter to someone influential explaining why, how, why and how they should take action on the climate crisis. तो एक हमें ऐसे लिखना है कि जो climate cris है उसके लिए हम क्या एक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे to the honourable prime minister of India. हम प्राइम मिनिस्टर को लिख, आप जिस किस को भी लिख रहे हैं उसका नाम यहाँ पर आएगा। उसके बाद न्यू दिल्ली, वो न्यू दिल्ली में रहते हैं। उसके बाद आएगा डियर सर। अगर आप किसी आ, मतलब कह सकते हैं मैम को लिख रहे हैं तो आप यहाँ पर मैम लिख सकते हैं। तो dear sir, the current trend of climate crisis shows a great sense of emergency and urgency about the climate change. The climate is not just changing, it is causes a crisis. तो ये चेंज नहीं हो रहा है, ये क्राइसिस के कारण जो है वो चेंज हो रहा है। We all know that human activity is the main causes of climate change. तो जो ये क्लाइमेट चेंज हो रहा है इसकी जो मेन uh, जो कारण है वो ह्यूमन एक्टिविटी है, मानव की गतिविधियां हैं। Now it is the responsibility of humans to do something about climate change. तो अब ये ह्यूमन की ही रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी बन जाती है कि वो क्लाइमेट चेंज के बारे में कुछ करे, something about climate change, और else the consequences may be catastrophic. There are many benefits to taking action on climate change. तो जब हम क्लाइमेट चेंज के एक्शन लेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे, बहुत सारे लाभ होंगे, such as improved health, health improve होगी, growth in low carbon jobs and reduce inequality. Human activities has resulted in the extinction of many animals and plants species. Deforestation, the use of the fossil fuels, industrial waste and other human activities all contribute to climate change.
All of this has a significant negative impact on the climate and biosphere. तो ये आपने पूरा बता दिया कि इसका क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है, अगर क्लाइमेट चेंज के लिए एक्शन लिया जाता है तो उसका क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या-क्या उसका इफेक्ट पड़ेगा। तो अब आप नेक्स्ट पैराग्राफ से लिखेंगे, so please I request you to take action against it, will be very grateful. तो अब हम लिखेंगे कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप, मेरी आपसे विनम्र निवेदन है कि आप इसके लिए जल्दी से जल्दी कोई एक्शन लें। योर ट्रूली, लास्ट में आप लिखेंगे योर ट्रूली, जो आपका नाम है आप यहाँ पर अपना नाम लिख देंगे। तो this is your important essay. और गाइज आगे भी आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड मिलती हैं, जो भी आपका कंपटीशन होता है उससे रिलेटेड आपको वीडियो प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो इन फ्यूचर चैनल बहुत ही बेनिफिशियल आपके लिए है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दें। तब तक के लिए thank you so much, all the best for your competition.